दो मिनट में बिना रगड़े कान के कान के हिस्सों का रंग और गुप्त अंगों का जो जो रंग है वो कैसे इस रेमेडी से निकल कर बाहर आएगा वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। ये रेमेडी देखिए जो यहाँ पर बनी हुई है, इस रेमेडी को कैसे बनाना है वो मैं आपको दिखाऊंगा। ये रेमेडी यहाँ पर मैं लगा देता हूँ। ये देखिए, आप देख सकते हैं कैसे इनके कान पर कैसे रंग लगा हुआ है, अंदर अंदर तक ये रंग लगा हुआ है।
अंदर तक
ये रंग बहुत ज़्यादा खतरनाक है हमारी स्किन के लिए। हमारे अगर ये रंग ज़्यादा देर तक हमारी स्किन पर लगा रहता है तो इससे हमें बहुत सी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। इस रंग के अंदर बहुत से केमिकल्स होते हैं। इस रंग के अंदर जो केमिकल्स होते हैं वो हमारे शरीर के लिए बहुत ज़्यादा खतरनाक होते हैं और उससे हमारे शरीर पर लाल लाल जो धब्बे हैं वो पड़ सकते हैं। ये देखिए रेमेडी जो मैं लगा रहा हूँ, इस रेमेडी को लगाने के बाद मैं आपको रिजल्ट दिखाऊंगा कि कैसे बाद में इनका कान जो है वो बिल्कुल बिल्कुल ही साफ हो जाएगा। लेकिन उससे पहले आप देखिए कि जो हमारे हाथ पर जो मैल, जो हमारे हाथ पर हाथ की उंगलियों के अंदर जो रंग लगा रह जाता है, इसको हम पानी की मदद से धोने की कोशिश करते हैं। ये देखिए, इस तरह से हम इसे पानी की मदद से धोने की कोशिश करते हैं, लेकिन लेकिन उसके बावजूद भी ये नहीं उतरता है।
साबुन से।
हम बार-बार साबुन का प्रयोग भी करते हैं, लेकिन साबुन के प्रयोग के बावजूद भी ये जो रंग है ये बिल्कुल भी नहीं निकलता है। ये रंग हमारे शरीर के लिए बहुत ज़्यादा हानिकारक हो सकता है। अगर ये रंग गलती से हमारे मुंह के जरिए और हमारी नाक के जरिए हमारे शरीर के अंदर चला गया तो हमें दमे की समस्या भी हो सकती है। इसके अलावा ये रंग हमारी आंखों के लिए भी बहुत ज़्यादा खतरनाक होता है। इस रंग से हमारी आंखों की रोशनी भी जा सकती है। तो इस रंग को कैसे हटाना है और वो रेमेडी कौन सी है जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, उसके लिए आप
धो धोने के बाद भी ये नाखूनों के
ये देखिए, धोने के बावजूद भी कैसे, ये देखिए मैं धो रहा हूँ, मैंने इनके हाथों पे साबुन को लगाया है, लेकिन उसके बावजूद भी देखिए थोड़ा थोड़ा रंग उतर चुका है, लेकिन उसके बावजूद भी ये जो जो नाखून के अंदर का हिस्सा है वहां पर अभी भी रंग थोड़ा थोड़ा है। ये गलती से अगर हमारे खाने के जरिए हमारे शरीर के अंदर चला गया तो हमें बहुत सी समस्याओं का सामना कर, करना पड़ सकता है, क्योंकि ये रंग बहुत ज़्यादा खतरनाक होता है। इसके अंदर खतरनाक केमिकल्स मिलाए जाते हैं जो कि हमारे शरीर के लिए बहुत बहुत ही ज़्यादा हानिकारक हो सकते हैं। तो इस रेमेडी को कैसे बनाना है वो मैं आपको बता देता हूँ, लेकिन उससे पहले देखिए मैं इसको उतारने जा रहा हूँ कपड़े से।
इसको उतारो पहले कपड़े से।
ये लिया है मैंने कपड़ा, और कपड़े को सबसे पहले आपको ऐसे गीला करना है। ये देखिए मैंने कपड़े को गीला करा है और इसके बाद मैं इस रेमेडी को ऐसे हटाने जा रहा हूँ। ये देखिए बिल्कुल साफ इनका कान धीरे-धीरे होता जा रहा है। मैं थोड़ा सा और कपड़े को भिगो लेता हूँ एक बार फिर से। ये देखिए एक बार, एक बार फिर से मैंने भिगो लिया है कपड़े को, गीले कपड़े को। और ये देखिए जहां जहां पर इनका रंग जो लगा हुआ था वो रंग बिल्कुल साफ होता जा रहा है। ये देखिए यहाँ पर रंग लगा हुआ था और बिल्कुल बिल्कुल साफ हो चुका है।
इसको उतारो।
ये देखिए, ये देखिए ये कपड़ा थोड़ा गंदा हो चुका है।
साफ कपड़ा ले लें।
हम थोड़ा साफ कपड़ा लेंगे और साफ कपड़े से जो है ये कलर उतारेंगे। ये देखिए ये कलर किस तरह से उतार रहे हैं।
मिनटों में काम करती है ये
बिल्कुल दो मिनट में रेमेडी मैंने अभी जस्ट आपके सामने लगाई थी और अभी देखिए रंग बिल्कुल उतर चुका है इनके कान पे से। ये देखिए, ये देखिए थोड़ा सा और मैं आपको दिखा देता हूँ।
थोड़ा सा और दिखाता हूँ। अच्छे से साफ करो कान को।
ये देखिए,
रुको।
ये देखिए, बिल्कुल इनका कान अब साफ हो चुका है। अब इनको बिल्कुल भी डरने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर ये कलर गलती से कान के ज़रिए या मुंह के ज़रिए अगर आप ऑफिस में जाते हैं और आप लोगों के सामने शर्मनाक शर्म महसूस करते हैं, क्योंकि जो एक बार रंग लगने के बाद वो रंग बहुत दिनों तक उतरता नहीं है, दस दस पंद्रह पंद्रह दिन तक वो रंग ऐसे ही लगा रहता है और उसको आपको उस रंग की वजह से आपको बहुत सी शर्मनाक भी महसूस होना पड़ता है और इसके अलावा बीमारियों का सामना तो करना पड़ता ही है।
ऑफ़िस में जाते हैं।
इस रंग को देखिए, ये देखिए, बिल्कुल इनका कान साफ हो चुका है। ये देखिए, थोड़ा सा और मैं पानी लूंगा और फिर इनका कान बिल्कुल ही साफ हो जाएगा। ये देखिए, ये देखिए, बिल्कुल ही साफ हो सकता है।
और नाभि का। शरीर के अंगों
इसके अलावा शरीर के जो दूसरे अंग होते हैं, जैसे कि नाभि हो गया, ये देखिए, जैसे कि नाभि हो गया, जांघों में कई बार से रंग लग जाता है, कई बार ना, नाखून में रंग, अंडर आर्म्स में भी कई बार जो है रंग लग जाता है, उस कलर को भी ये रेमेडी बिल्कुल साफ कर देगी।
नाभि हो गया जांघों जांघों में हो गया। अंडर आर्म्स में।
ये देखिए किस तरह से। और अब इस रेमेडी को बनाना कैसे है वो मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार।
और
सबसे पहले तो आपको एक कटोरी लेनी है, ठीक है। उसके बाद आपको लेना है थोड़ा सा बेसन। ये देखिए, ये बेसन है और बेसन को इसके अंदर डालना है। उसके बाद इस बेसन के अंदर आपको लेना है नींबू।
यहाँ पे।
ये देखिए, ये नींबू लेना है और नींबू को इस बेसन के अंदर निचोड़ना है। नींबू के अंदर क्लींजिंग प्रॉपर्टीज़ होती है जो कि हमारे शरीर को साफ करती है, हमारे और रंग जहाँ पर लगा होता है वहाँ तो साफ सफाई की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो नींबू के अंदर क्लींजिंग प्रॉपर्टीज़ होती है जो कि साफ करेगी। और इसके बाद आपको लेना है ये दूध। ये देखिए, दूध लेना है आपको और दूध को इसके अंदर मिलाकर इसको मिक्स कर देना है। नींबू के साथ ही मैं इसको मिक्स कर रहा हूँ।
और कहीं पे भी लगाओगे तो ये।
और ये देखिए, और इस रेमेडी को फिर आप जहां पर भी लगाओगे वो जगह बिल्कुल ही साफ हो जाएगी। ये देखिए, इस तरह से नींबू के साथ ही आप इस रेमेडी को लगा सकते हैं या फिर रुई के साथ आप लगा सकते हैं। तो वीडियो को देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।